Hello friends, welcome back to Khana Hindustani. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ डोसा मसाला आलू। ये मसाला आलू डोसे के साथ खाए जाते हैं। आप इसे डोसे की Stuffing भी कह सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये बनके तैयार होते हैं। नॉर्मली जो आलू की सब्ज़ी हम बनाते हैं ये उससे डिफरेंट होते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत जल्दी से बनके भी तैयार हो जाते हैं। आप चाहें तो क्रिस्पी सा डोसा बनाकर इसकी Stuffing कर सकते हैं या फिर डोसा, क्रिस्पी डोसा बनाकर अलग से प्लेटर बना सकते हैं। मसाला अलग, चटनी अलग और सांभर अलग रख सकते हैं। तो जल्दी से आप वीडियो को लाइक कर लीजिए और अगर पहली बार आप मेरे चैनल Khana Hindustani पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। बराबर जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा। उससे ये होगा कि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई ले लेंगे और दो टेबल स्पून मैंने Oil लिया है और वन टेबल स्पून भर के मैंने मूंगफली ली है। इसको थोड़ा सा हम फ्राई कर लेंगे। बहुत जल्दी से ये फ्राई हो जाती हैं दो तीन मिनट में। तो अब हम इसको निकाल लेंगे और बाद में क्रश करके डालेंगे आखिर में। और अब इसी Oil में हम वन टीस्पून ज़ीरा और वन टीस्पून Sarson डाल देंगे और इसको भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें Heeng डालें, दो चुटकी Heeng डाल दी हमने। इसके बाद वन टीस्पून डालेंगे Urad daal, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसको भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। और इसके बाद हम इसमें कड़ी पत्ता डालेंगे। मेरे पास ड्राई कड़ी पत्ते थे तो ये मैंने 7-8 डाल दिए हैं आपके, लेकिन आपके पास फ्रेश हो तो फ्रेश ही डालिएगा। मेरे पास अवेलेबल नहीं थे, ड्राई थे मेरे पास। और इसके बाद हम इसमें अदरक, हरी मिर्चें डालेंगे। ये मैंने 4-5 हरी मिर्चें ली थी, इसको लंबा काट दिया और दो हरी मिर्चें मैंने छोटी रखी थी और एक इंच का मैंने अदरक का टुकड़ा लिया था, इसको भी बारीक बारीक काट दिया। ये भी फ्राई कर लेंगे। नॉर्मली जो हम आलू की सब्ज़ी बनाते हैं उससे ये बिल्कुल डिफरेंट होते हैं आलू मसाला, डोसे के मसाला आलू। और इसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। तो एक बड़े साइज़ की मैंने प्याज लंबाई में काट ली थी, ये डाल देंगे और इसको भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। थोड़ी सी सॉफ्ट हो जानी चाहिए ये प्याज, तो इसको इस तरह से चलाते रहेंगे हम लगातार और इस तरह से तोड़ देंगे थोड़ा थोड़ा। ये देखिए इस तरह। तो ये थोड़ी सी फ्राई हो गई थी प्याज। इसके बाद हमने इसमें एक टमाटर डाला है बारीक कटा हुआ, इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और टमाटर सॉफ्ट होने तक हम इसे पकाएंगे। इसे हम ढककर भी पकाएंगे, लेकिन उससे पहले हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। मैंने हाफ टी स्पून डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो इसे हम ढककर पकाएंगे। दो तीन मिनट के बाद इसको हम चेक कर लेंगे। टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं तो इसमें कुछ मसाले डालेंगे। हाफ टी स्पून मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है, वन टीस्पून धनिया पाउडर डाला है और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डाला है और हाफ टी स्पून ही Amchoor powder डाला है। लाल मिर्चें मैंने इसलिए कम डाली हैं क्योंकि मैंने हरी मिर्चें इसमें ज़्यादा यूज़ की हैं। इसको हम लगातार चलाते हुए थोड़ा सा और पका लेंगे और हल्का सा इसमें पानी डालेंगे ताकि मसाले हमारे जले नहीं। इसको हम ढककर पकाएंगे दो तीन मिनट के बाद। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, प्याज भी सॉफ्ट हो गई है, टमाटर भी अच्छी तरह से पक गए हैं। तो अब हम इसमें आलू डालेंगे। आलू को मैंने उबाल लिया था, मैंने चार medium साइज़ के आलू लिए थे और इसको मैंने थोड़ी देर फ्रिज में रख दिया था ताकि इसका मॉइस्चर कंटेंट जो है कम हो जाए।
इसके बाद मैंने इसको हाथ से ही तोड़ लिया था आलूओं को। मॉइस्चर इसमें बिल्कुल नहीं है क्योंकि मैंने दो तीन घंटे इसको फ्रिज में रखा था आलूओं को। तो आलूओं में बिल्कुल भी नमी नहीं है। इसको हम बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें मूंगफली डालेंगे और हरा धनिया डालेंगे। और इसे पकाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये आलू बॉयल हैं, इसे हमें सिर्फ मिक्स करना है। मैंने बताया था ना आपको कि बहुत जल्दी बनके ये तैयार हो जाते हैं। तो अब हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे, बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया से बहुत अच्छी खुशबू भी आती है। और इसके बाद ये मैंने क्रश कर ली है थोड़ी सी मूंगफली जो हमने शुरू में फ्राई की थी। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये लीजिए, बिल्कुल तैयार है हमारा आलू मसाला, डोसे का आलू मसाला। आप इसकी Stuffing कीजिए या इसको अलग से प्लेटर कीजिए। चटनी की रेसिपी भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। चटनियों की वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी आपको। क्रिस्पी डोसा के लिए किस तरह का बैटर होना चाहिए उसकी वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक दे दूँगी मैं आपको। और डोसा की रेसिपी मैं बहुत जल्दी से शेयर करूँगी आपके साथ में। तो अब गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये लीजिए, तैयार है हमारा डोसा मसाला। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है ये। आप इसे डोसे के साथ तो खा ही सकते हैं, आप किस अलग से भी खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये लगता है। तो ये मसाला डोसा आलू की रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर लीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल Khana Hindustani पर आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। बराबर में जो बेल आइकन होता है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा, उससे आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। जब भी मैं कोई रेसिपी अपलोड करूँगी आपको फ़ौरन नोटिफिकेशन मिलेगा। मैं एक बार फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। Okay, bye.